Hello friends, welcome to vlogs by Anita Joon. बारिश ख़त्म हुई जैसे ही मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा व्लॉग बना लेती हूँ। पूरा दिन और पूरी रात बारिश हुई है। सारे पौधे अच्छे से नहा लिए हैं और मैंने ये भी नहीं देखा कि किस पौधे को बारिश से हटाना है। फ़िलहाल पौधे रखे ही इसी हिसाब से हुए थे सर्दियों में कि जिनको थोड़ा सा पाले से बचाना है उनको थोड़ा शेड में रखा हुआ था और जिनको कम पानी देना है उनको भी थोड़ा साइड में रखा हुआ था। तो इतना देखभाल करने के बावजूद diefenbacia के कुछ पत्ते गलने लग गए। पाले से तो उनको बचा लिया है, लेकिन ठीक है, मौसम की मार है, थोड़ी सर्दी है और जो पुराने पत्ते हैं वो तो गिरेंगे ही। और ये देखिए थोड़े पिछले जो नीचे के पत्ते होते हैं ना वो पीले पड़ गए हैं। और ये भी कोई, इसमें भी कोई हमें थोड़ा सा घाटा नहीं होगा, क्योंकि अगर टिप अगर गलती है ना तो पौधे को नुकसान होता है, पौधा सरवाइव देर से करता है या मर ही जाता है। लेकिन नीचे के पत्ते हैं, जो पहले वाले पत्ते हैं, अगर वो गल जाते हैं तो कोई बात नहीं है। तकरीबन सारे diefenbacia में ऐसा ही हुआ है, जो पहले वाले पत्ते हैं वही गले हैं, वही अपना गल के गिर रहे हैं, जो बाद वाले पत्ते हैं वो ठीक ठाक हैं। तो इसका मतलब ये है कि diefenbacia को शेड में रखने का या आपको पाले से बचाने के लिए किसी छत के नीचे रखने का फ़ायदा हो गया है। अगर ये डायरेक्ट पाले में होते तो इनको बहुत नुकसान होता, क्योंकि मेरे साथ एक बार ऐसा हो चुका है। मैं रखना इनको सर्दियों में बचाना भूल गई थी और इनको उस वक्त काफ़ी नुकसान हुआ था। और ये देखिए फिलोडेंड्रॉन का शूट वो मॉइस्टिक से भी ऊपर आ गया है फिर से, और इस वाले diefenbacia को भी वही प्रॉब्लम है, कोई बात नहीं, अब ये बहुत अच्छे से चलेंगे। बसंत आ गया है, सारे पौधों के लिए बहुत अच्छा मौसम है। और थोड़ा सा aglonima भी थोड़ा सा प्रॉब्लम में दिख रहा है मेरे को, लेकिन होता है, मौसम है और ये भी अच्छे से चलेगा। अब मैं इन, इनको ना थोड़ा धूप में रख दूंगी, क्योंकि ये जहाँ जिस जिस दीवार के साथ ये रखे हैं ना, यहाँ धूप तो आती ही नहीं है, मतलब मामूली, और सर्दियों में तो वैसे ही धूप बहुत कम हो जाती है। तो अब इसको थोड़ा धूप में रख दूंगी तो ये थोड़ा सा और अच्छे खिलेंगे। और इसके साथ ही रखा है एक प्लांट, इसके बाद ये देखिए इसके बिल्कुल बगल वाला प्लांट, इसके पत्तों में बहुत छोटे-छोटे फूल आ रहे हैं। फूल नहीं, फूल आ रहे नहीं, एक एक फूल आता है, बल्कि एक छोटा सा फूल, ये देखिए पत्ते के सेंटर में। इसको मैंने गूगल किया तो इसका नाम निकला बुचर ब्रूम, बुचर्स ब्रूम। देखो कितना फनी नेम है, बुचर्स ब्रूम। मैंने कहा चलो जो मैंने देखा, जो मैंने ढूंढा नाम, वही मैं आपको बता रही हूँ।
नन्ना सा एक फूल आता है और मैंने इस फूल को इतना ऑब्जर्व भी नहीं किया है कि इसका सीड पॉट भी बनता है कि नहीं बनता, क्योंकि इसके शूट्स इसकी जड़ों से निकलते रहते हैं और जब ये गमला भर जाता है तो मैं इसको फिर हाफ ऑफ कर लेती हूँ। इस हिसाब से ही मैंने इसके कई गमले बनाए हैं। मैंने इसके सीड पॉट कभी इकट्ठे करे नहीं है और मेरे को कभी ध्यान भी नहीं रहता कि मैं इनके सीड पॉट पे थोड़ा नज़र रखूँ कि आगे क्या प्रोग्रेस होती है इन फूलों की। साल में एक बार ये पत्ते इस तरह सेंटर से एक एक फूल, हर पत्ते पर फूल निकलेगा, हर एक पत्ते पर, है ना कमाल का पौधा। तो ये मेरे पास एक मेरी फ्रेंड के थ्रू आया था, तो उससे मैंने काफ़ी सारे गमले बना लिए हैं और काफ़ी सारे गमले इसके बना बना के पौधे बांट भी दिए हैं। और फिर साथ में आप देखते जाइए कि कुछ पौधों की हालत, ये डेविल्स बैकबोन की हालत भी ख़राब हो गई है, ये भी पत्ते गिरा रहा है, ये होता है इस मौसम में। और अब ये देखिए, ये है गुड़हल का पौधा। मैं काम तो करना चाह रही थी गुड़हल के पौधे पर कि मैं काम इसकी थोड़ी सी कटिंग वगैरह करूँगी, लेकिन बारिश हो गई। बारिशों में कटिंग करनी नहीं है क्योंकि डाई बैक की प्रॉब्लम आ जाती है। जब खिली खिली धूप निकलेगी एक दो दिन बाद मैं इसकी कटिंग करूँगी, इसको थोड़ा फर्टिलाइज़र दूँगी। और अब तो फर्टिलाइज़र भी नहीं देना है क्योंकि मिट्टी बहुत गीली हो गई है, थोड़ी मिट्टी ड्राई हो जाएगी तभी। और गुड़हल का मौसम आने वाला है बिल्कुल, और इसकी थोड़ी थोड़ी शूट्स मैं काट दूंगी और इसकी थोड़ी सी इसको फर्टिलाइज़र दूंगी। मेरे पास बहुत सारे गुड़हल के पौधे हैं, हाइब्रिड भी हैं, देसी गुड़हल भी हैं। ये हाइब्रिड है, इसमें ऑरेंज कलर का फ्लावर आता है। इसकी भी कटिंग करनी है, इसको टिप से काट देना है बस, और कुछ नहीं करना है। हार्ड prunning तो नहीं करूँगी बिल्कुल भी। और ये देखिए इतनी इतनी बारिश हुई है, इतना साफ़ वेदर हो गया है। और ये चींटी महारानी को बस मिल रहा है कि मैं सोच रही है कि कहीं ना कहीं मैं कुछ ना कुछ करूं, तो इसको तो अभी यहाँ कुछ नहीं मिलेगा। तो और ज़रा सा मौसम में नम, अभी थोड़ी सी गर्मी आई है और चींटियों और कीट पतंगों की मौज हो गई है। ये मेरा पिंक गुड़हल है, इसकी तो कली भी बन गई है, चलो। और ये है वाइट गुड़हल, इसके पत्ते देखो कैसे लटक रहे हैं। इसको लगता पानी ज़्यादा गिर गया है इसमें और ये थोड़ा सा पत्ते गिरे तो नहीं है, है तो ये ठीक ठाक ही। चलो इनकी सेवा करेंगे करीबन चार पाँच दिन बाद जब बिल्कुल मौसम अच्छा हो जाएगा तब इनकी कटिंग करूँगी। हाल फिलहाल तो मैं इनको नहीं छेड़ रही। और ये गोरी चोरी है, गोरी चोरी ने सारे पत्ते गिरा दिए। और ये देखिए मौसम की मेहरबानी, बसंत की मेहरबानी, देखो शूट्स निकलने शुरू हो गए हैं, मौसम की मेहरबानी है ये। और इसकी भी थोड़ी सी थोड़ी थोड़ी prunning मैं करूँगी तीन चार दिन बाद।
और ये है रात की रानी। ये रात की रानी येलो फ्लावर्स वाली है, इसमें वाइट फ्लावर नहीं आते, इसमें येलो कलर के फ्लावर आते हैं। और इस पर तो मैंने अभी गौर किया है कि पूरा बंच रेडी हो गया है, कलियों से भर गया है। एनी how बहुत अच्छा लगा देख करके। अब सबने अपना अपना रंग दिखाना है, सारे पौधों ने, जिसने फूल देने हैं वो फूल पर आ जाएगा और जिसने शूट्स निकालनी है और वो शूट्स निकलनी शुरू हो जाएँगी। तो बस एक दो दिन बाद सारे पौधों को फिर से एक बार चेक करना है, किसकी कटिंग करनी है, कहाँ कटिंग लगानी है, क्योंकि ये इतना बढ़िया सीज़न आ गया है बसंत का महीना कि इसमें आपने जितनी कटिंग लगानी है आप लगा लो। और ये देखिए, ये है मेरे कोलियस का कलेक्शन। मेरे पास करीबन एक, दो, तीन, चार, पाँच तरह के मैंने कोलियस तो इकट्ठे कर ही लिए हैं। मेरे को बड़ा शौक़ था मैं डिफरेंट टाइप के कोलियस अपने पास में कलेक्ट करूँ और ये कलेक्शन हो मेरे पास। इनको सेव करना बड़ा आसान है, इनकी बस छोटी छोटी ब्रांचेस तोड़ते रहो, लगाते रहो, ये कभी भी आपके गार्डन से गायब नहीं होंगे। बस थोड़ा सा ध्यान रखना है। पहले एक बार मैं एक ही पौधा लाई थी, मुझे नॉलेज नहीं थी और वो पौधा गायब हो गया था, लेकिन थैंक्स टू यूट्यूब कि इससे मुझे नॉलेज मिली और मेरे गार्डन से अब ये कभी गायब नहीं होगा। और ये पौधे मैं अंदर रखती हूँ घर में, बारिश हुई तो मैंने इनको बाहर रख दिया कि ये भी नहा धो के साफ़ सुथरे हो जाएं और इनमें थोड़ी सी रंगत आ जाए। और ये देखिए गुलाब की एक कली तो आ गई है। गुलाब के पौधे को खिलाई पिलाई ज़्यादा करी, यानी कि इसको फर्टिलाइज़र अच्छा दिया, इसको मैंने एक्सेल्स का पाउडर भी बहुत डाला, अंडे की छिलकों का चूरा और चाय पत्ती और भी दूसरे मेरे पास जो जो फर्टिलाइज़र है, गोबर की खाद, वो भी मैंने इनको खूब दी है, तब जा कर के ये एक कली, क्योंकि इसका गमला बहुत छोटा है। और मैं नवंबर के बाद मैंने थोड़ा ध्यान दिया तो मैं इसको ना रूट इसकी छेड़ना नहीं चाहती थी, तो मैं इसको ऐसे ही इसको फर्टिलाइज़र दे रही हूँ। मुझे लगा ज़्यादा ठंड में मैं इसको अगर छेड़ूंगी कहीं ये मर ना जाए। हाँ, आप अब मार्च के महीने में इसकी रूट prunning, रूट prunning नहीं तो आप इसकी रिपॉटिंग कर सकते हैं। और इधर भी कोलियस का थोड़ा सा एक और, एक और कलेक्शन है, थोड़ा सा ये वाला शेड भी देख लीजिए, वंडरिंग जू का शेड भी देख लीजिए। इस तरह से नस्ट्रीशियम भी मैंने बड़े चार पांच पौधे उगाए हैं, लेकिन फूल नहीं आए हैं। मैं इंतज़ार कर रही हूँ कब नस्ट्रीशियम फूल देगा। और ये बैम्बू बड़े हो रहे हैं, लेकिन ये एक ही गमले में बहुत सारे पौधे हैं, इनको भी अलग-अलग करना है। और कुछ टमाटर भी अच्छे चल रहे हैं। टमाटर ने तो सो मान लो, टमाटरों ने तो मेरी जान ही ले रखी है <laughs> कि कब आएंगे। और एक तो ठंड ने सारा इनका प्रोग्राम रोक के रख दिया, फूल खिले के खिले रह गए। तो अब फिर से वेट चल रहा है कि अब टमाटर कुछ तो रिजल्ट दें कि तीन चार पौधे हैं। और ये वीडियो बनाने के बाद ना मैंने एक दो पौधे को साइड किया, क्योंकि उनमें मुझे देखा, मैंने देखा कि उनमें लीफ कर्ल की प्रॉब्लम आ रही है।
और ये लीफ पेटल्स, ये जो हैं फ्लावर्स पेटल्स, ये मैंने compost बनने के लिए रख दी ढक के, और अच्छा वो मैंने इनको ढक दिया क्योंकि बारिश हो गई थी। और ये देखिए कीड़ों की मौज, मैं ऐसे ही पीपल की ये bonsai चल रही है बननी और इसमें कीड़ों का अटैक। तो फ्रेंड्स वीडियो देखते देखते प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और सब पहली बार जो देख रहे हैं सब्सक्राइब भी करना। और अभी मैं इस पीपल के पौधे की ना prunning नहीं करूँगी अभी तीन चार दिन तक, क्योंकि मौसम अभी थोड़ा गीला गीला सही है और जब खिली खिली धूप निकलेगी इसकी मैं हार्ड prunning कर दूँगी, फिर इसके शूट्स तो निकलने ही हैं। और कब कीड़ों ने बहुत ज़बरदस्त अटैक किया हुआ है, सारा पौधा कीड़ों ने ढका हुआ था। चलो दो चार दिन और ये कीड़े मौज ले लें, फिर इसको मैं ज़रा इसका इंतज़ाम <laughs> करूँगी। तो फ्रेंड्स ऐसे ऐसे देखना पड़ता है। और ये देखो मैंने लीफों लीव्स को पट, पलट पलट के देखा ना, तो सारे में ये छोटे छोटे कीड़ों ने बिल्कुल ही ना, बिल्कुल ही अपना पूरा का पूरा नगर इनका बसा हुआ है, पूरी की पूरी फैमिली लाइन में। और देखो कैसे पत्ते पे देखो, देख सकते हो आप क्या क्या हो रखा है। अब ये चलेगा, मेरा काम शुरू हो जाएगा दो चार दिन के बाद, क्योंकि अभी आज भी मौसम में बारिश के आसार हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Thanks for watching, bye bye.